अगर आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, या आप पास्ट में थी, या फ्यूचर में आएंगी, तो मेरी तरफ से आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई, मैंनी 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 कॉम्रेचुलेशन्स! अगर आपको मेरी ये बात हजम नहीं हुई, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा प्रॉब्लम्स के ऐसे पाँच फाइदे, जिनको सुनने के बाद आपको प्रॉब्लम्स प्रॉब्लम्स लगेंगी ही नहीं, और जब भी लाइ अपनी प्रॉब्लम्स को फाइदे में कर दो अत बतीते जाते हैं और आपके साथ ब्रॉब्लम्स के ऐसे पाँच फाइदे डिसकस करूँगा, जिनको सुनने के बाद आपको भी problems problems नहीं लगेंगी आपको भी problems opportunities लगेंगी और आप भी problems पे बल्ले बल्ले कर पाओगे पहला फाइदा तो यह है कि कुछ दर्वाजे ऐसे होते हैं जो problems के आने पे ही खुरते हैं बहुत बार किसी relationship के तूटने पे, किसी job के हाथ से जाने पे, किसी plan के fail होने पे हमें लगता है कि हमारे साथ क्यों हो रहा है लेकिन future में हमें answer मिलते हैं कि यह होना बहुत जरूरी था For example, आपको कोई relation past में तूटा लेकिन आज आप गलत इंसान की जगा सही इंसान के साथ हो Past में कोई job आपके हाथ से गई लेकिन आज आप better job में हो या फिर अपना business है जब भी, जब भी, जब भी, जब भी कोई दर्वाजा बंद होगा तो आपके लिए एक नया दर्वाजा खुलने के लिए तयार होता है Steve Jobs को भी अगर किसी टाइम पे Apple से निकाला ना गया होता तो Next और Pixar जैसी companies वो कभी नहीं बना दे मतलब अगर life में problems नहीं होगी तो बहुत सारे नए और अच्छे दर्वाजे कभी खुलेंगे ही नहीं So अगर आपकी life में problem आए अगर कोई दर्वाजा बद हुआ तो congratulations, many many congratulations एक नया दर्वाजा आपके लिए खुलने के लिए तयार है दूसरा फाइदा यह है कि problems हमें सही रास्ते पे ले आती है याद है बच्पन में जो parents कहते थे कि यह चीज गरम है इसको मत छुना इसके पास मत जाना लेकिन जब तक हाथ जला नहीं तब तक हम समझे नहीं हम इसे जादा तर लोग ना खुद को बदलने के लिए तयार नहीं है हम अपने lifestyle अपनी आते हैं अपनी conditions जैसे भी हैं चाहे कितनी भी खराब हों कितनी भी बुरे हों हम चलने देती है लेकिन फिर हम पे कोई problem आती है चो हमें मजबूर कर देती है ट्रैक पे वापिस आने के लिए हमें मजबूर कर देती है खुद को बदलने के लिए हमें मजबूर कर देती है राइट स्टेप्स लेने के लिए एक साथ पहले तक मैंने कभी अपनी health की परवाह नहीं की exercise zero थी खाता बेहसाब था और traveling बहुत जादा थी फिर health problem शुरू हुई गंदा वाला बिमार हुआ सपने कहीं न कहीं health की वज़े से छूटते नजर आ रहे थे कहीं दिन hospital में waste होते नजर आ रहे थे फिर decide कर लिया कि आज के बाद regular exercise और proper diet और वो आदत आज भी चल रही है लेकिन शुरू कैसे भी problem से सो आगे से life में जब भी problem आये तो परेशान होनी की जगां खुद को बदाई दो और देखो कि इस problem में ऐसी कौन सी opportunity है खुद को ठीक करने की खुद को correct करने की और अपनी life को और अच्छा बनाने की थर्ड फाइदा है valuable lessons ये life की सड़क पे जब भी problems आती है न तो वो stop का sign नहीं है बलकि वो हमारी guidelines है जब भी life आपको जबरदस्ती की problems देती है तो समझ लो कि life आपकी उपर lessons को force कर रही है और ये lessons ये lessons आपको grow करने के लिए force कर रहे हैं फौर जेंपर अगर किसी का break up हो गया तो इसमें भी तो lessons है हमें पता चला के ऐसी कौन सी गलतियां उस 인सान ने की जो हम अपने future relation में ना करें हमें पता चला हमारी क्या गलतिया थी जो हम सुदार सके हमें पता चला कैसा इंसान हमारे लिए ठीक नहीं है कैसा इंसान हमारे लिए ठीक है अब इनी लेसंस का हमारे future relation में या हमारी married life में हमें ही फाइदा होने वाला है हा लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप बोलो अच्छा अच्छा ब्रेक अप से फाइदा होता है तो वो अपनी life में अपने future में एक better father और better mother बन सकता है ऐसे ही बहुत बार business के failures भी हमें business के बहुत important lessons सिखा जाते हैं किसी भी successful इंसान की life को जो हम देखते हैं तो हमें सिरफ उनका success नजर आता है लिकिन अगर उनकी life को study करो गर उनकी biography को पढ़ो तो आपको नजर आएगा कितनी important थी उनकी life में उनकी problems इनी problems से वो सीखते गए आगे बढ़ते गए और आज यहां तक पहुँच गए fourth point है कि यह problems हमारे अंदर का potential बाहर निकालती है हम सब के अंदर potential होता है हम सब के अंदर capabilities होती है हम सब के अंदर कोई ना कोई talent होता है जो हम बहुत बार बाहर नहीं निकालते लेकिन शुकर है शुकर है कि यह problems हमारी life में आती है और हमारे potential को बाहर निकालती है अपना एक personal incident आपके साथ शेयर करता हूँ कुछ सार पहले मेरे एक accident हुग जिसमें मेरे यह wrist का fracture हुग और कुछ और चोटे भी लगी जब मैं complete bed rest पे था तो मैंने लिखना शुरू कर दिया और अपने अंदर के writer को मिल पाया वो accident ना होता तो मुझे कभी नहीं पता चलता कि मेरे अंदर भी एक writing का कीड़ा और poetry का कीड़ा है ऐसे ही Soichiro Honda ने जब Toyota में apply किया तो उनको बोल दिया गया कि आप इस job के काबिल नहीं है इस problem ने इस rejection ने उनके अंदर का hidden potential निकाला उनके अंदर का businessmen निकाला और उन्होंने बना दी Honda Motors जो आज Toyota के competition में है ऐसी ना जाने कितनी success stories है जिनकी recipe को अगर आप देखोगे ना तो उसमें बहुत important ingredient मिलेगा आपको problems का मतलब साफ है अगर आपकी life में problems आ रही हैं अगर आपकी life में problems आ रही हैं तो congratulations once again आपको मौका मिल रहा है अपने hidden talent को बाहर निकालने का अपने अंदर के potential को बाहर निकालने का फिफ्ट पॉइंट ये problems आपका confidence और आपकी self-esteem को बढ़ाती है ये जो problems है ना ये washing machine की तरह है ये problems आपको मोडती हैं, मरोडती हैं, गुमाती हैं, चटपटाती हैं, चटके रेती हैं लेकिन, लेकिन जब आप बाहर निकालती हो ना, तो आपकी personality और महती है आपकी personality और चमकती है आपका confidence और grow कर जाता है, आपकी self-esteem और बढ़ जाती है सो problem से deal करने का experience, problem को face करने का experience, problem को opportunity में convert करने का experience आपका confidence और बढ़ा देता है आपकी self-esteem और बढ़ा देता है सो दोस्तो आज के बाद life में जब भी problem आए तो इस video को याद कर लेना खुद को बदाई देना और ये problems के 5 फाइदे याद कर लेना कि problems आपके लिए नए दरवाजे खोलती है problems आपको सही रास्ते दिखाती है problems आपको lesson सिखाती है problems आपके अंदर का hidden potential बाहर निकालती है और problems ये आपके confidence और self-esteem को और बढ़ा देती है problems हर किसी की life में आती है लेकिन जादा तर लोग complain करते रहते हैं frustrated हो जाते हैं, depressed हो जाते हैं अपनी family life, अपनी social life खराब करते रहते हैं stress में रहते हैं, tension में रहते हैं लेकिन अगर आप इन 5 points को ध्यान में रखोगे तो problems की तरफ आपका attitude बदलेगा आपकी life में खुशी और बढ़ेगी आपकी family life, आपकी social life में खुशीयां बढ़ेगी stress और tensions दूर रहेंगी आप grow करते जाओगे और हमेशा मुस्कुराते रहोगे लास्ट में एक चोटी सी request आप सबसे करना चाओगा अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद problem की तरफ आपका नजरिया, problems की तरफ आपका attitude बदला है तो आसपास का महौल, आसपास का environment positive बनाने में आप मेरी मदद कीजिए इस दुनिया में हर किसी की life problem से भरी है तो मैं और कुछ नहीं चाओँगा, बस इतना चाओँगा कि आप इस वीडियो को facebook पे share कीजिए सो टेट हम लोगों का भी problems की तरफ नजरिया बदल सके और अपने आसपास के environment को positive बना सके सो खुशियां बांटते रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए Stay blessed, stay inspired